पिशली वर्ष के मुकाबले इस वर्ष 10 प्रिजदी चाय उत्पादन जादा है क्वाल्टी भी अच्छी है अब तक 60,000 किलोग्राम तक चाय बना ली है तथा सीजन में 1.50 किलोग्राम तक बना लेंगे जर्मनी चाय की डिमांड आई है चार लोट जर्मनी में बेश दिये ग दा मिले हैं पिशले साल की अपेक्षा इस वर्ष कॉलकाता और विदेश में चाय बिक्री में 90 रुपए प्रती किलोग्राम ज्यादा रेक मिल रहा है हलांकि कोबिट 19 महामारी के चलते इस मर्तवग कांगरा चाय उत्योग को नुक्सान की आशंका जताई जा रही थी लेक यह भी विशेश बजा है कि इस पार देश विदेश में कांगरा चाय को पिछले वर्ष की अपेक्षा 90 रुपए प्रती किलोग अधिक ताम मिल रहे हैं उधर उत्पादन की बात करें तो उत्पादन भी इस वर्ष पिछले वर्ष की अपेक्षा दस विजदी अधिक आंक चुकी है तथा इस सीजन के दुरान उध्योग प्रवंधन ने 1.50 लाख किलोग्राम चाय तयार करने का लक्ष निर्था रित किया है जानकारी के अंसार धरमशाला चाय उध्योग को जर्मनी से 800 किलोग्राम के लगबग चाय का ओडर मिला है हलांकि उध्योग प्रवंधन को कोबिट 19 महामारी की चलते विद्येश से ओडर मिलने की उमीद कम थी ऐसे में ओडर मिलने पर उध्योग प्रवंधन ने 4 लोट चाय जर्मनी को बेच पी दी है जिसकी डिस्पेचिंग अगले मा होनी है कंपनी प्रवंधन की माने तो 30 मार्च से अब तक धरम चला चाय उत्योग में जो चाय उत्पादन हुआ है वो भी पिछले वर्ष की अपेक्षा 10 पीजदी अधिक है ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि चाय उत्योग के लिए इस वर्ष का मोसम अनुकूल रहा है गोर तलब है कि जर्मनी से पहले भी धरम चला चाय उत्योग को चाय की डिमांड आती रही है लेकिन यहाँ यह बताना भी जरूरी है कि जर्मनी में मार्च अप्रैल में तयार चाय की डिमांड रहती है जबकि बरसाथ के तुरां तयार होने बाले चाय की डिमांड कम ही रहती है तो हमें इमिजेटली कोई पांचे दिन के बाद हमें प्रोडक्शन करने की परमिशन मिल गई थी तो 30 मार्च से लेके अभी तक जितना भी हमारा प्रोडक्शन हुए है वो कमपेरिटिवली लास्ट येर से हम लोग अहेड चल रहे हैं पिछले साथ से तकरीबन कोई दस परसंट हमारी जो क्रॉप है लास्ट येर से जादा बनी है इस वार क्यूंकि वैदर इस बार कुछ फेवरेबल जा रहा है रेंस भी अच्छी हो रही है और क्वालिटी वाइज भी चाय हमारी बहुत अच्छी बन रही है अभी तक हम लोग ने 60,000 केजीज बना ली है तो उमीद है कि हम लोग 1.5 लैक्स केजीज इस साल बना लेंगे लेकि अभी तक जो हम लोग ने चाय बेची है वो कलकता आउक्षिन्स में ही बेची है कुछ private सेलिंग भी है कलकटा में तो उसमें rates भी अच्छे हैं और एक ने अभी तक चार invoices हम लोग ने जर्मनी में बेच दिये हैं हलांकि चाय अभी तक dispatch नहीं हुई है वो आने वाले महिने में वो भी dispatch हो जाएगी जैसे मैंने आपको पहले भी बिताया कि quality काफी अच्छी थी तो कलकता में भी हमें लास्ट ये के comparison में अच्छे दाम मिले हैं और export में भी हमें अच्छा दाम मिले हैं लास्ट ये तक जो हम लोग अगर figures में comparison करे एक्सपोर्ट और कलकता अगर दोनों को मिला के तो लास्ट य चल रहे हैं इस सीजन का एंड तो first week of November तक production चलती ही रहती है तो उस time तक हम लोग कोई डेड़ लाग केजिस के करीब चाहे पना लेंगे अभी तक जो हमारी उमीद है